जामा मस्जिद से लाल किला तक का किराया हुआ छह हजार। विदेशी लड़की ने बताई किस तरह रिक्शे वाले ने ले ली उससे अवैध किराया। भारत में अतिथि देवो भव हुआ शर्मसार। अतिथि देवो भव भारत इस नाम से भी जाना जाता है, जहां की संस्कृति में है आए हुए भारत में मेहमानों की इज्जत और सम्मान करो, अपने संस्कृति के बारे में बताओ। हमारा देश भारत जो हमेशा अतिथि देवो भव के लिए जाना जाता है, लेकिन कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो इस मर्यादा को शर्मसार करने में अपनी अहम भूमिका निभाते हैं। जैसे आपको बता दें कि जब कोई लड़की विदेश से भारत आती है तो उसके साथ कुछ ऐसी अप्रिय घटनाएं हो जाती हैं जो बस भारत की छवि को शर्मसार करती है और कुछ नहीं। अभी दिल्ली के लाल किला पर एक ऐसी घटना आई है जो भारत की छवि को धूमिल करती है। दरअसल भारत में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए अतिथि देवो भवः का स्लोगन है। जब कोई पर्यटक भारत आता है तो वह देश की छवि भी अपने साथ ले जाता है। पर्यटन किसी भी देश की रीढ़ होती है, लेकिन कई बार उनके साथ बदसलूकी की घटनाएं अतिथि देवो भवः की छवि पर दाग लगा देती हैं। ऐसा ही एक मामला हाल ही में सोशल मीडिया पर सामने आया, जब सिंगापुर की ट्रैवल व्लॉगर सिल्विया चान ने दिल्ली में अपने अनुभव को साझा किया। सिल्विया जो भारत की यात्रा पर निकली हैं, इसी सिलसिले में दिल्ली आई। वहां एक रिक्शा चालक ने उनके साथ खराब बर्ताव किया। सिल्विया के मुताबिक रिक्शा चालक ने शुरुआत में दोस्ताना व्यवहार किया, लेकिन बाद में सवारी के किराए के नाम पर अत्यधिक पैसे मांगने लगा। सिल्विया ने पुरानी दिल्ली की गलियां देखने का मन बनाया और एक रिक्शा चालक से मिली। शुरुआत में चालक ने बहुत अच्छा व्यवहार किया और तय किराए सौ के तहत उन्हें जामा मस्जिद से लाल किला तक पहुंचाया, लेकिन लेकिन समस्या तब पैदा हुई जब चालक ने सौ के भुगतान को अस्वीकार कर दिया और इसके बजाय छह हजार की मांग करने लगा। इस घटना ने न केवल सिल्विया को निराश किया बल्कि दिल्ली में पर्यटन की छवि पर भी नकारात्मक प्रभाव डाला। सिल्विया ने अपने वीडियो में कहा है कि वह स्थानीय चालकों का समर्थन करती हैं, लेकिन ऐसे अनुभवों के बाद उबर जैसी सेवाओं को प्राथमिकता देना सुरक्षित मानती है। उनके अनुभव ने कई Instagram यूजर्स को प्रतिक्रिया देने पर भी मजबूर कर दिया। एक यूजर ने कमेंट में लिखा है कि वह पूरे यात्रा के दौरान, पूरे दौरे के दौरान बुरी वाइब्स दे रहा था, बेकार जगहों पर ले जा रहा था और पैसे तभी मांगे जब वह शांत जगह पर था। बहुत बुरा व्यवहार। दूसरे यूजर ने कहा, एक भारतीय के रूप में मैं इसके लिए माफ़ी मांगता हूं। तीसरे ने कहा, शायद यही वजह है कि अधिकांश भारतीय भी दिल्ली जैसी जगहों पर नहीं जाना चाहते। सिल्विया का वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है और दिल्ली के पर्यटन क्षेत्र में सुरक्षा को लेकर बहस छेड़ दी है। बता दें कि यह सोशल मीडिया के पोस्ट के आधार पर बनाई गई है खबर है। इस वीडियो की सत्यता की पुष्टि अभी तक नहीं की गई है।